हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिमरन और आप सब देख रहे हैं channel kids toy zone. Friends, आज हम subhash chandra bose जी के बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ऐसे ही एजुकेशनल कंटेंट के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। subhash chandra bose जी को नेताजी के नाम से भी जाना जाता है और उन्होंने हमारे देश को अंग्रेज़ों से स्वतंत्र कराने में अहम भूमिका निभाई थी। subhash chandra bose जी का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक शहर में हुआ था। उनके पिताजी का नाम जानकीनाथ बोस था, जो मशहूर वकील थे, और उनकी माता का नाम प्रभावती देवी था। उन्होंने आईएससी की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, लेकिन अंग्रेजी सरकार ने उन्हें ठीक से काम नहीं करने दिया। वो स्वामी विवेकानंद और स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी की शिक्षाओं से बेहद प्रभावित थे। subhash chandra bose जी पहली बार गांधी जी से मणि भवन में 20 जुलाई 1921 में मिले थे और वे उनसे मिलकर काफी प्रभावित भी हुए थे। लेकिन subhash chandra bose जी अंग्रेजों को लेकर गांधी जी की अहिंसा नीतियों पर विश्वास नहीं करते थे। उनको लगता था कि अंग्रेजों को अहिंसा की भाषा समझ में नहीं आती है और भारत को अंग्रेजों से आज़ादी दिलाने के लिए हमें एक सेना बनानी पड़ेगी। subhash chandra bose जी ने 1942 में आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। subhash chandra bose जी ने जर्मनी में आज़ाद हिंद रेडियो की शुरुआत भी की थी ताकि आंदोलन का प्रसार हो सके। subhash chandra bose जी की मृत्यु आज भी एक रहस्य है। माना जाता है 18 अगस्त 1945 को टोक्यो एयरपोर्ट पर एक विमान दुर्घटना में उनका निधन हो गया था। वो एक वीर योद्धा और एक बहुत बड़े देशभक्त थे और उन्होंने बहुत सी पुस्तकों की रचना भी की थी, जैसे वर्ड्स ऑफ फ्रीडम, दिल्ली चलो, नेताजी आदि। उन्होंने अंग्रेज़ों से आज़ादी पाने के लिए पूरे देश को प्रोत्साहित किया था। उन्होंने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। उन्होंने ही दिल्ली चलो और जय हिंद जैसे नारे दिए थे और आज भी हमारी सेनाएं जय हिंद का नारा लगाती है। जय हिंद। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको subhash chandra bose जी के जीवन के बारे में ये जानकारी अच्छी लगी होगी और आपके लिए यूजफुल भी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब मैं मिलूंगी आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।